रश्या में मिसाइल अटाक होने वाला है ऐसी वार्निंग 26 सेप्टेंबर 1983 की स्योबा सोवियक यूनियन के मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने दी कम्प्यूटर की स्क्रीन पर दिख रहा था कि 5 इंटरकॉंटिनेंटल मिसाइल यूएस की तरफ से फायर करी गई है और वो रश्या की तरफ ही आ रही है और कम्प्यूटर के सामने बैठे एक सोवियत ओफिसर स्टानिसलाव पेट्रॉप के हाथ पेर फूलने लग गए थे अगर ये रिपोर्ट सच थी तो अगले 20 मिनट में ये मिसाइल रश्या की धर्ती पर हिट करने वाली थी और इसके बाद रश्या को भी एक नुक्लियर अटैक यूएस पर जवाब में करना ही पड़ता पर इस ओफिसर ने ये बात अपने सुपीरियर्स को रिपोर्ट नहीं की क्योंकि इसको लग रहा था कि ये एक सिस्टम की गलती है और थोड़ी देर बाद ऐसा ही निकला कम्प्यूटर ने गलत जानकारी दी थी और उसने ये चीज मिस इंटरपेट कर ली थी पर सोच कर देखिए कि अगर ये ओफिसर उस काइम पर अपने सुपीरियर को ये बात बता देता तो रशिया पूरी दुनिया में तबाही मचा देती और एक नुक्लियर वार को कोई नहीं रोक सकता था